Hello friends, welcome, my name is Kamalveer. आज हम एक प्ले डिस्कस करेंगे। प्ले का नेम है hamlet. इसके ऑथर है William Shakespeare. आपका पेपर है sixteenth and seventeenth century drama और एक दूसरा पेपर है ब्रिटिश लिटरेचर पार्ट वन। दोनों में ये टॉपिक रहता है। आ, जो सिक्सटीन seventeenth century drama है उसमें सेमेस्टर सेकंड में ये टॉपिक है, यूनिट नंबर टू है और आपका सिलेबस Delhi University का सिलेबस है जिसके अकॉर्डिंग हम वीडियो बना रहे हैं। इस वीडियो के दो पार्ट होंगे, दो से ज्यादा पार्ट भी हो सकते हैं क्योंकि हमें पहले drama डिस्कस करना है, फिर characters को डिस्कस करना है, फिर उसका एनालिसिस, themes, कई सारी चीजें डिस्कस करनी है। सो स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर वन। तो ये आपका सिलेबस है, सिलेबस में ऐसे गिवन है। तो फुल नेम क्या है पहले ये देख लो पूरे drama का, the tragedy of Hamlet prince of Denmark. तो ये इसका फुल नेम है। योनरा क्या है? tragedy है, नाम में ही tragedy है। लिखा कब गया था? 1599 एंड 1601 इस टाइम पीरियड के बीच में। टोटल कितने एक्ट हैं इस प्ले में? तो फाइव एक्ट हैं। ओके, और इसे कहा जाता है ये शेक्सपियर का लॉन्गेस्ट प्ले है क्योंकि इसमें 29,551 वर्ड्स हैं। फर्स्ट कब परफॉर्म किया गया था? 1600 1602 इसके टाइम पीरियड के बीच में। ओके, पब्लिशिंग ईयर क्या है, पब्लिशिंग डेट क्या है, पब्लिश कब इसे किया गया? तो अलग अलग इसके एडिशन पब्लिश हुए, एक 1603 में भी, 1604 में भी, 1623 में भी, अलग अलग एडिशन इसके पब्लिश होते गए। प्लॉट क्या है? तो इसका मेन फोकस है प्रिंस hamlet के ऊपर। Hamlet एक प्रिंस का नाम है, उसका क्वेस्ट यानी कि उसकी जर्नी, उसकी लाइफ किस चीज के लिए, उसका अभी क्या पर्पस है, रिवेंज। वो बदला लेना चाहता है, अवेंज करना चाहता है अपने पिता के कातिलों को, अपने पिता के साथ जो भी चीज हुआ उसका अवेंज करना चाहता है उसके लिए, तो वो भी एक तरीके का अवेंजर है। ओके, तो इसके themes क्या है? Exploration of revenge, madness, mortality, existentialism and human nature. तो ये सारी चीजें जो अभी मैंने आपको पेज दिखाई है, सामने जो बोल के दिखाई, ये सारी चीजें आप एग्जामिनेशन में एज इट इज लिख सकते हो। इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आए तो ये बेसिक चीज है, ये जरूर लिखना ताकि जो भी एग्जाम चेक करे उसे पता चले कि आपको बेसिक चीजों की अच्छे से समझ है, फैक्ट और फिगर आपके परफेक्ट हैं। तो समरी स्टार्ट करते हैं। ओके, पहले शॉर्ट समरी देख लो, आपको थोड़ा सा पता चल जाए पूरा प्ले किस चीज के बारे में है। तो स्टार्टिंग में क्या होता है, the ghost of king of Denmark. तो राजा है जो डेनमार्क, उसका घोस्ट आ जाता है, उसका भूत आ जाता है। तो अगर किसी का भूत आया तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब वो इंसान मर चुका है। तो किंग ऑफ डेनमार्क मर चुका है, उसका भूत आता है, घोस्ट आता है और अपने बेटे सन hamlet को कहता है कि तुम अवेंज करो मेरा मर्डर। किंग ऑफ डेनमार्क कहता है कि मुझे मार दिया गया, मुझे मर्डर किया गया, मुझे नए राजा, जो अभी नया राजा बना है ना, उसने मुझे मारा है, मैं भी राजा था, मुझे नए राजा ने मारा है, तो तुम मेरा बदला लो, अपने बेटे को कहता है।
नया राजा कौन बना है? Hamlet का अंकल, यानी कि डेनमार्क का जो पहले का राजा था जिसे मार दिया गया उसका भाई। तो Hamlet कंटेम्पलेट करता है life and death and seeks revenge, और वो अभी बदला चाहता है। ओके, उसका अंकल क्या है? फीयरिंग फॉर हिज लाइफ। उसके अंकल को भी पता है कि Hamlet मुझे मार सकता है, तो उसका अंकल डर में जीता है, लेकिन साथ साथ वो ये भी प्लॉट करता है, ये भी कोशिश करता है कि मैं Hamlet को ही क्यों ना मार दूं। ठीक है, प्ले का एंड होता है, स्पॉइलर अलर्ट, पहले से एंड बता रहा हूं, प्ले का एंड होता है और सारे कैरेक्टर मर जाते हैं। ठीक है, कौन कौन से? नया राजा भी मर गया, क्वीन भी मर गई, Hamlet के जो ओपोनेंट थे, ठीक है, Hamlet भी मर गया, सारे लोग मर जाते हैं एंड तक आते आते। सो ऑल इंपॉर्टेंट कैरेक्टर सबसे पहले देख लो ताकि आपको थोड़ा पता चल सके कि ये प्ले किस चीज के बारे में है। अभी हम सारे कैरेक्टर नहीं डिस्कस करेंगे, एक दो कैरेक्टर आपको बता दूं जिनका जिक्र बार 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 फिर से आएगा ताकि आपको फिर स्टोरी समझने में थोड़ा आसानी हो। तो सबसे पहले कैरेक्टर है Hamlet. ये क्या है? ये प्रिंस है, कहाँ का? डेनमार्क का। यही मेन प्रोटैगनिस्ट है, मेन हीरो है, सेंट्रल फिगर यही है, इसके अराउंड ही स्टोरी सारी रिवॉल्व करती है, इसी के नाम से तो प्ले है Hamlet. ये एक ट्रेजिक हीरो है। ट्रेजिक हीरो का मतलब होता है कि सारी ट्रेजेडीज इसी के साथ हुई, लेकिन फिर भी ये हीरो बन गया कि नहीं। ये जो लेट किंग है, राजा अभी जिसका मर्डर हो चुका है, उसका बेटा है, और इसके अलावा नेफ्यू है, भतीजा है, जो प्रेजेंट टाइम पे किंग है। ओके, जो अभी का राजा है यानी कि इसका अंकल है, उसका नाम क्या है? क्लोडियस। जो प्रेजेंट किंग है उसका नाम है क्लोडियस, और इसकी मदर का नाम क्या है? गर्टरूड। गर्टरूड Hamlet की मदर का नाम है। दूसरा कैरेक्टर इंपॉर्टेंट, देखो ये पिक्चर याद रखना, बार बार मैं आपको यही पिक्चर दिखाऊंगा जब भी मैं आपको Hamlet के बारे में बताऊंगा, तो ये फोटो याद रखिएगा। सो नेक्स्ट कैरेक्टर कौन है? नेक्स्ट है होरेशियो। होरेशियो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है क्योंकि ये Hamlet का फ्रेंड है। ओके, वो Hamlet के साथ लॉयल है। पूरे प्ले में ये एक सपोर्टिव रोल प्ले करता है, किसके लिए? Hamlet के लिए। तो ये आप कह लो कि उसकी फोटो, देखो वैसे एक जैसे लग रहे हैं, लेकिन ये सोचो कि ये Hamlet का फ्रेंड होरेशियो है, इसी की फोटो हम बार बार देखेंगे। उसके बाद काफी छोटे छोटे कैरेक्टर है, वो अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे। गर्टरूड है, ये मेन कैरेक्टर देख लो, ये Hamlet की मदर है। पहले आपको पता है कि Hamlet के फादर के साथ इसकी शादी हुई थी, लेकिन Hamlet के फादर की डेथ के बाद गर्टरूड ने क्लोडियस से शादी कर ली, यानी कि Hamlet के चाचा जी से, और ये है क्लोडियस। ठीक सामने पिक्चर दिख रही है ना, क्लोडियस। तो क्लोडियस अभी राजा है डेनमार्क का, Hamlet का अंकल है, फॉर्मर किंग का ब्रदर है, इसी ने अपने भाई को मारा है। ओके, ये अपने भाई को मार के ही राजा बना है। ये अभी पुराने राजा की वाइफ गर्टरूड से शादी कर लेता है, और गर्टरूड क्या है? Hamlet की मदर है। ये एक बैड पर्सनैलिटी आपको पता है, विलन टाइप इंसान है, लेकिन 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 एक स्किल्ड रूलर है, चाहे इंसान बुरा है लेकिन रूलर अच्छा है, अपने देश को बचाता है। इसने अपने देश को बचाया है जब नॉर्वे का राजा यहाँ पे अटैक करता है, ठीक है, फोर्टीन बार्स, तो फोर्टीन बार्स जब जो कि नॉर्वे का राजा यहाँ पे अटैक कर रहा करेगा तो यही उसे बचाएगा। ओके, इसी की वजह से वो अटैक बल्कि कई बार नहीं भी करेगा। तो ये मोस्ट पावरफुल बंदा है एक तरीके से, राजा अच्छा है लेकिन पर्सनैलिटी वाइज ये एक बुरा इंसान है। बा, बाकी कैरेक्टर्स की अभी बात नहीं करेंगे, अभी हम सीधा स्टोरी पे आएंगे, एक्ट नंबर वन डिस्कस करेंगे। तो play starts with a ghost, एक गोस्ट के साथ प्ले स्टार्ट होता है। Looks same as Denmark's king Hamlet's father. Hamlet का फादर जिसकी डेथ हो चुकी है, अभी अभी ऐसा ही एक भूत देखा गया है, वो देखा गया वो hamlet के फादर की तरह दिखता है। वो कहाँ पे है? स्टैंडिंग आउटसाइड, तो वो पैलेस के बाहर खड़ा हुआ है। कौन है पैलेस के बाहर खड़ा हुआ? एक भूत खड़ा है। ओके, भूत खड़ा है। गार्ड्स ऑफ पैलेस स्केर्ड, वैसे गार्ड का काम है हमें गार्ड करना, hamlet लोगों को भी गार्ड करना, लेकिन hamlet और इनके गार्ड, hamlet नहीं, जो गार्ड्स है वो डर चुके हैं भूत को देख के। गार्ड्स ने होरेशियो को कहा, गार्ड्स ने कहा होरेशियो भाई देखो बाहर भूत लग रहा है, हमें तो बहुत डर लग रहा है। होरेशियो कहता है कि ठीक है मैं hamlet को बुला के लाता हूँ। hamlet को दिखाते हैं कि ये भूत क्या तुम्हारे पिता का है, ऐसी चीजें। तो ये देख लो, आप कह लो कि ये ये पैलेस है। ओके, पैलेस के बाहर इस तरीके का भूत दिखाई देता है, इस तरीके का ये देखो भूत दिखाई दिया। और ये hamlet के फादर मान लो, hamlet के फादर की तरह ये भूत दिखाई दे रहा है। तो ये जो गार्ड यहाँ पे खड़े हैं, ये गार्ड जाके होरेशियो को बताते हैं, होरेशियो को कहते हैं कि देखो भूत है। होरेशियो कहता है कि भूत तो है। फिर होरेशियो का कहता है कि मैं hamlet को जाके बुला के लाता हूँ, उसे दिखाता हूँ कि यहाँ पे तुम्हारे पिताजी का भूत है, इसे लेके जाओ। He tells Hamlet, Hamlet goes himself to meet ghost. Hamlet कहता है चलो देख के आते हैं भूत। घोस्ट टेल्स, अभी भूत क्या कहता है, क्लोडियस किल्ड मी। hamlet के पिताजी का भूत hamlet को कहता है कि क्लोडियस ने ही मुझे मारा है, मेरा बदला लो। hamlet स्टिल डाउट्स, hamlet को अभी भी डाउट है, शायद कोई और वजह हो जिसकी वजह से मुझे ये भूत लग रहा है कि ये सच में मेरे पिताजी का भूत है भी कि नहीं है। ओके, और अगर मेरे पिता का भूत है भी या नहीं भी है तो क्या ये सच बोल रहा है कि इसको क्लोडियस ने मारा है? ठीक, तो उसे डाउट है। He was not fully convinced with the ghost claims. He postponed taking revenge. उसने पोस्टपोन कर दिया कि मैं देखो कोई बदला बुदला नहीं ले रहा, भूत जो बोल रहा है बोलने दो, मुझे तो यही यकीन नहीं कि भूत मेरा बाप है, मेरे पिताजी का भूत है, वो तो मर चुके हैं, उनका भूत कहाँ से आ सकता है, पहली बात। दूसरी बात, अगर वो भूत है भी तो वो सही भी कह रहा है कि झूठ कह रहा है, मुझे क्या पता कि नहीं।
He decides to feign madness while he test the truth of the ghost allegations. लेकिन उसके दिमाग में बात थी तो वो कहता है कि यार चलो ये चीज टेस्ट करके देखते हैं, समझ के देखते हैं कि मैं तो मैडनेस की तरह, पागल की तरह, क्रेजी की तरह घूमता रहूंगा। मैं देखता हूं कि मेरे अंकल के एक्शन से मुझे लगता है कि नहीं लगता है कि इन्होंने ही मारा है कि नहीं मारा है मेरे पिताजी को, यानी कि घोस्ट सच बोल रहा है कि नहीं बोल रहा। समटाइम्स वो इधर उधर अभी पैलेस में ऐसे घूमता रहता सारा दिन। Sometimes he shows that he wants to commit suicide. कभी कभी वो ऐसा दिखाता है सबको कि यार मैं तो सुसाइड कर लूंगा, मुझे अपने पिताजी के बाद किसी चीज में मन ही नहीं लगता। Sometime he tells that he doesn't trust any woman on earth. वो मैडनेस शो करना चाहता है ना, वो कह रहा है मुझे किसी औरत के ऊपर, लेडी के ऊपर ट्रस्ट ही नहीं होता, ना किसी से प्यार होता, मैं तो पागल हूं। अभी ये करेक्टर आया Polonius thinks that Hamlet becomes mad in love of her daughter Ophelia. अभी पोलोनियस की बेटी है ओफेलिया, पोलोनियस एक कैरेक्टर है, पोलोनियस की बेटी है ओफेलिया। पोलोनियस को लगता है कि ओफेलिया से ये प्यार करता है, शायद उसके प्यार में पागल हो गया। Claudius and Gertrude were concerned about his madness. Claudius जो कि आपको पता नया राजा बना है, गर्ट्रूड जो कि उसकी पहले भी मदर थी अभी भी मदर है, लेकिन क्लोडियस से शादी कर ली, तो वो दोनों क्या कहते हैं यार ये पागल हो गया बेचारे को क्या हो गया, ठीक है। क्लोडियस थिंक्स, कभी कभी क्लोडियस ये सोचता है कि शायद ये सारा ढोंग कर रहा है पागल बनने का Hamlet, ठीक। Claudius and Gertrude brings bring two friends of Hamlet and assign them task to know what is wrong with Hamlet. वो ना Hamlet के दो दोस्तों को बुलाते हैं, कहते हैं कि तुम्हारा काम ये है, दिन रात Hamlet के साथ रहो, दारू पीनी है दारू पीनी है, घूमना है घूमो, कुछ भी करो, लेकिन हमें ये बताओ कि Hamlet को दिक्कत क्या है, वो क्यों दिन पर दिन पागल होता जा रहा है। ये दो फ्रेंड थे, रोजन क्रांट्स और गिल्डनस्टर्न, ठीक है, ये दो फ्रेंड थे जिनको बुलाया गया था, ठीक है। अभी इस टाइम पे पोलोनियस, क्लोडियस, गर्ट्रूड और ये दोनों बंदे ये सारे स्पाई कर रहे हैं Hamlet के ऊपर, देख रहे हैं वो सच में पागल हो गया कि नहीं पागल हो गया, क्या बात है। तो एक्ट नंबर वन हमने डिस्कस कर लिया, अभी फाइव एक्ट हैं, तो बाकी के पार्ट्स इस वीडियो के आप देख सकते हो हमारे ऐप Amanpathshala के ऊपर, या फिर आप जाइए हमारी वेबसाइट के ऊपर amanpathshala.com, वहां पे आपको इस वीडियो के बाकी पार्ट्स मिलेंगे जहां पे पूरा प्ले भी है, इसके अलावा इसके themes, इसके characters, analysis, सारी चीजें डिस्कस की गई है। Amanpathshala.com या Amanpathshala ऐप पर आप जा सकते हैं, लिंक वीडियो के कमेंट बॉक्स में गिवन है। कोई भी डाउट हो तो भी कमेंट बॉक्स में लिख के मुझसे पूछिएगा। अपना ध्यान रखिए। Thank you for watching, bye bye.